को कि hellो फ्रेंब्स introducing oh। it's hospital नहीं देखाई तो पहले आप लोग फंस पारत देख오 तब सेकंट पारत देखो अब देखो आपके सामने एक ईमेज है तो आज यह एमेज आप लोगों को बहुत कुस इखाएगा रहाbai अब देखो वेस्ट वाटर, अब वेस्ट के सामने एक question mark लगा है, question mark लगा और उसके बाद वेस्ट को गलत काटा गया है, और ये सही भी बात है, चैप्टर का नीम है वेस्ट वाटर स्टोरी, वेस्ट तो हमें कहना ही नहीं चाहिए इसको, क्योंकि from waste to resource, ये waste से इसको पानी बना जा रहा है, यानि कि रिसोर्स में convert हो रहा है, लेकिन लोग इसको कैसे waste water story कर देते हैं, तो मैंने सोचा थोरा सा आप लोग को first chapter में जैसे इतना कुछ आप लोग समझे हो, सीविस सिस्टम के बारे में समझे हो, इतने सारी activity आप लोगों ने देखा first part में इस वीडियो के, मतलब इस chapter के first part में, और आप लोगों ने देखा कि कैसे waste water treatment plant होता है, यानि WTP होता है, तो हमने first part में बहुत सारी चीज़े डिसकस करी, अब देखो जो world wide majority of waste water is neither collected nor treated, अब अब दुनिया में जादा से ज़र जो waste water होता है, उसको ना collect किया जाता है और ना ही उसको treat करके pure बनाया जाता है, तो waste water is a valuable resource, लोगों को ये तो पता ही है कि waste water कितना जादा, मतलब कितना valuable resource है, उसको फिर से कैसे हम प्योर करके use कर सकते है उस पानी को, और fresh water कितना कम, per cent मे हमारे पास available है, लगभग 2.5%, लगभग 2.5%, इतना का हमने water precious resource में भी हमने देखा था, but it is often seen as a burden to be disposed of, the perception needs to change, बिल्कुल perception को हमें अपना change करना चाहिए, ये जो waste water को treat किया जाता है, जो waste water treatment plant होता है, लोग इसको burden की तरह कियो लेते हैं, और मैं आपको एक interesting चीज बता कि जो 80% of the global waste water जो होता है, उसको क्या किया जाता है, release कर दिया जाता है, environment में without किसी भी treatment के उसको ऐसे release कर दिया जाता है, बताओ 80%, क्योंकि waste तो कभी भी रुकेगा नी, जो waste water है, वो waste हो नहीं होना है उसको, तो अब देखो यहां पे कैसे factory और home और city से कैसे waste water आ रहा है, 80% लगबग ऐसे ही समंदर और नदीम उसको मिला दिया जाता है, अब हमने पिछले पार्ट में हमने बोला था कि जो भी student regular है, हम उसका नाम आज देख करके है, मतलब नोटिस तो regularly करते हैं, बट आज मैं बता दू उसमें कौन कौन है, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंग कि उसमें सबसे पहले है, knowledge by अतिफ खान, ये बच्चा रोज देखता है वीडियो को, अब इसको मैं रोज नोटिस करती हूँ, उसके वाद अखलेश gaming करके कोई है, उसके वाद लखी राज है, अनुराग यातों है, अंचली गिरी है, येश बार्दन सिंग है, और अब लोग को समरे भी करवा दिया जाए, आप लोग के फाइनल एक्जाम के पहले, तो चलिए अब हम लोग पीडियाफ देखते हैं, सेकंड पार्ट का, बीकम एन एक्टिव सिर्जल से आज हमें देखना है, इससे पहले हम लोगों ने फर्स पार्ट में देख लिया है, त जो वेस्ट वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट में हम इतने सारे प्रोसेस के फ्रू वाटर को क्लीन करते हैं, वो नेचर में आटोमेटिकली होता है, इस प्रोसेस को अबज़ो करता है, बूजो, अब हम देखते हैं, बीकम एन एक्टिव सिर्जिन का क्या मतलब है, अब हमारे आसपस कोई गंदगी तो नहीं करता है, इसलिए हमें थोड़ा सा एक्टिव रहना पड़ता है, हमें क्योंकि हाईजीन ही रहना पड़ता है, रास पास की चीजों को आप देखो, कहां पे जादा है, मतलब कहीं कूड़ा तो नहीं करता है, और सीवे सिस्टम को चीजों को अब भी पानी रिटा है, कुण खाए ह Nou throwing में तो नहीं करÝे लिक द बने से पहले मंने पहले गांची तो चीज और मूंकि स्पर्फ्रस बेंगाने पानी ऊक प्र्फित में भी जांतीruit करदे है, जानने मंचेड़कित्ति कर महें थे ञूंतर जाना इएज लेकिन हम इनसान है तो हमारी जरूरते भी तो होती हैं लेकिन हम क्या करते हैं स्थाइबं लिमिट कर सकते हैं और इस तरह से मिले कछड़ को एक जगा रखना ुख ने इससे क्या होती है चीजे थोड़ी थोड़ी एजी बन जाती है हम मार्केट जा रहे हैं तो हमें अपना बैक खुद करना चाहिए हमें वहां से पॉलिथी निलाना चाहिए यह हम समझ दो एट्नोसफेर में छोटा छोटा चोटा कॉंट्रिबूशन अपना दे सकते हैं ओफन वी हब बीन रेपिल बाई ओफेंसिव स्मेल दे साइट ऑफ ओपन ड्रें इस डिस्गस्टिंग हम अकसर देखते हैं कि जागर कहीं पर भी गटर खुला होता है तो कितना बुरी स्मेल आती है और जो है देखने में बुरा ही तो लगता है दस सिचुएशन वारिश के ट मल वें टरू द Immer on the roads लव्ह देखते हैं कितने सारे आं जो हती है जब बारिश होता है किसे संड़कां पे बह जाते हैं कितने सारे कच्छडे एकते मड जाता है यह बहुत 1945 होता है और होता है कंडिशन सहीं तो मोस्ट अनुश्योणी स्टीक डारिडी स्गर और आपको श्य ऐसे पहले कि पानी बहुत है तो मॉस्कीटों होते हैं तो आपको क्या करना है यू का व process फिर हो हा carbon को आप जाकर के बता सब्सक्रा वैंकि इसको ठीक करो तो यह सीवे सिस्टम को ठीक करवाओं इस सीवेस अफ इनी पर्टिकुलर हाउस मेक दे नेबर हुट डर्टी यूशुड आपको वहां पर जाकर करके रिक्वेस्ट देम तो भी मोर कंसीडर अब उसको कंसीडर करें वह लोग की अबाउट अदर्स हेल्थ कि आप महां पर जा करके अपने परोसी को भी आप लड़ाई बड़ाई नहीं करके व्यार से आप उनको भी कंसीडर करवा सकते हो कि आप देखो कि दूसरों के हिल्थ के बारे में भी सोचो और यह क्या करो लोड ना बनो डबली डबली टीपी पे यानि कि जो वेस्ट वाटर ट्रीट्मिंट अब हम हर इंशान को क्या कुछी से ध्यान में रखने वाली चीज है कि बेटर हाउस कीपिंग प्राक्टिसेज हमें करना चाहिए कि जैसे उसमें कुछ कुछ काम ऐसे होते हैं जिसको आप मिनिमाइस कर लोगे और इसको आप एलिमिनेट कर दोगे तो क्या होंगे पॉलिट अब बरतन धुल रहे हो वहां पे किस तरह से आप उस जो बेजिन है आपको उसमें आप कौन कौन सा चीजे डाल रहा है वैसे चाक्री पत्ती है सपोर्ज अब आप उसको भी अगर डाल दो वे तो फज आएगा तो इस इन सब चीजों को हाउस कीपिंग जो इसमें क्या है कि जो कुकिंग ओईल होता है और फैट शुड नॉट वी थूंद दाउं देश कभी आप जो है ओईल को यह फैट को आप ऐसे ही ड्रेन में ना डालो देख और हाड़न और ब्लॉक दो पाइप को क्या कर सकते हैं ब्लॉक कर सकते हैं और उसको बहुत हाट बन तो आपको अपको वाइल है या फिर फैट थो आपको दुस्त विन में डालो एक छोटा से कॉंट्रिबुशन आप कर सकते हो दूसरा आपको क्या करना है कि कैमिकल्स लाइक पीन्स और कोई बी शॉल्वेंट्स इंसेटिसाइड है इंसेटिसाइड अब आपको बताया था बाने की दवा है यह मोटर यह कोई मैडिसीन यह यह साली है को अब अब ऑन् protecting तो ये माइक्रोब्स और देंगे होती है। तो नोट थो देम डाउन दो ड्रेंग आपको ऐसे ड्रेंग में नहीं फेक देना है और नेक्स आपको क्या करना है यूज़ टी लीव, सॉलिड फूड रिमेंज, सॉफ्ट ट्रॉड, कॉटन, सैनेटरी टॉवल इन सब क्या करना है आपको चान लेना है इन सब कूडे में अल क्योंकि यह क्या करेंगे ब्लॉक कर देंगे पाइप को और ऑक्सीजन को फ्लो नहीं होने देंगे दे दो नॉट अलाव दो फ्लो आफ ऑक्सीजन, दे हैंपर्स, जो डिग्रडेशन प्रोसेस, अब देखो यहां पर क्या कह रही है मतलब ऐसे ही देखो फस्ट वाले में क् सारा डाल देखो, 2016 में आप लोगोंने स्वक्ष भारत के बारे में सुना ही होगा कि मूदी जी इतना ज्यादा इसका कैम्पियन किया थे, इसको क्या जानते हैं स्वक्ष भारत मिशन, अंडर वीच, अलोट ऑफ ड्राइज सच अज प्रापर सीवेस डिस्पोजल और वाइडिंग ट्वाइलेट फॉर एव्रीवन है वीन स्टार्ट कितने सारे गाउं में इससे ट्वाइलेबल करवाया, यह मतलब करवाया गया ग स्वक्ष भारत मिशन जो 2016 में शुरू हुआ था इससे बहुत लोगों को फाइदा हुआ और इससे इस पर गॉर्मिंट ने बहुत काम किया था अब आप नेक्स्ट देखोगे क्या है यह है लाइटिर वर्मिंग प्रोसेसिंग ट्वाइलेट अब यह डिजाइन किया गया और ऑफ्रेट में अ Regina मी इसका टेस्ट किया गया और शुमें एक्सेट को हां यृए जो उमन बेस्ट एन उसको अर्थ वार्म के थू जो आडिवाया गया और इसको क्या किया गया इस ट्वालेट में क्या होगा पानी बहुत कम यूज होगा और सेफ प्रोसेसिंग है यूमन बेस्ट के लिए उसको जो अर्थ वाम होते हैं दो आपरेशन ऑफ ट्वालेट बहुत सिंपल प्रोसेस है यह और बहुत हाईजिनिक भी है और जो हीूमन बेस्ट होता है इसको कम्पल्लीट ली किस नियुक्त कर दिया जाता है वर्मी केक में सबस्ट कर दिया जाता है और अर्फ वाम तो वैसे भी फार्मर का दोस्त होता है वैसे भी यह स्वाइल को फर्टाइल वनाने में इसका बहुत युगतान होता है आप क्या सकते हो अब नेक्स पॉइंट हम क्या देखेंगे सेनिटेशन एंड भी पूर सेनिटेशन होगा और कंटैमिनेटर ट्रिंगिंग वाटर होगा वहां पर क्या होगा वहां में बहुत सारे नेक्सांद ूसरे अब लिए इंडिया वी बहुत सारे लोगा जो की रहते हैं विदाउट सीवरेस फैसलेटी जहां पर अभी भी सीवरेस फैसलेटी अवलेबल नहीं है वेर डू ते रिलीव देंसल्स वह कहां पर मतलब तब वह लोग कहां पर इसीज को रिलीज करते हैं तो हीमन वेस्ट को अब वैरी लार्ज फ्रैक्शन ऑफ आवर पीपल डिफिट्स साइसलेटी अब व्य क्या करते हैं अपने आपकोड़ेसेट करते हैं ऑपने जागे और वहन पर यह आल्ट के वापें और पने वाद सोलेखते हैं फिर रेल्वेट राखिन अब भत źए कितने जादा अंग दूरीटेड होते हैं यूमन एक्सेटरा यह हिल्थ के लिए समझ लो एकदम हजार्ड है मतलब समझ जो पोईजन है इत्मेन वाटर पॉलीशन और प्लिशन और बहुत कितने सारे पॉलीशन होंगे इससे बोध सार्फेस वोटर और ग्राउंड वाटर गेट पॉलिटेड इस अब ग्राउंड वाटर इसे सोर्स ऑफ वाटर फर वेल्स टूबल्स में पानी आता है यह फिर हम रिवर से पानी लाते हैं यह सब तो ग्राउंड वाटर का ही पार्ट है अब आप लोग ने 16 चाप्टर में इसको पढ़ा भी डिटेल्स है इट बिकांस दा मुस्ट कॉमन है जिसमें से सबसे मतलब कितने डैंजर सकॉलर हां ताइफाइड है पोली विगलारटिवन छाप अन्रो raises अब्हुत सारे between अब आप देखोगे अल्टरनेटिव आरेंजमेंट फॉर सीवेज डिस्पोजल अब इसके और कौन कोल से अल्टरनेटिव है तो इंक्रोव सैनिटेशन लो कॉस्ट ओंसाइट सीवेज डिस्पोजल सिस्टम आर बीग इंकरज्ड अब जैसे जो जिसमें लो कॉस्ट हो मतलब करें लो कि अधर और से जो सिस्टम एक हैं को करना चीक जाती हैं और सब्सक्राइब लगा जाता है जहां पर मतलब की जिसे ऊस्पिटल हो गए या फिर कोई मेला वाईला होता है तो ऐसे जगह पर लगा जायए करें तो इसको क्लीं करने वाले आते हैं तो ऐसे होता है और में यहाँ से होता है और इसको प्लेस को बहुत ही होता है और कर तेय कंपोस्टी था डाल चीएं सें ज़िए मुद्थ को तें लो थे अक्सर यह आपको septic tanks दिख जाएंगे for hospitals isolated buildings होते हैं isolated buildings मतलब जो अलग building होते हैं जहां पर प्रॉपर सीवरे सिस्टम नहीं होता है या फिर cluster of four or five और ऐसे तीन चार पांच घर हो जहां पर वहां बेबिए septic tanks use होते हैं some organizations यह क्या करते हैं some organizations offer hygienic on site human waste disposal technology अब कुछ organization क्या करते हैं यह नहीं नहीं टेकनोलोजी भी आ रही है human waste disposal करने के लिए these toilets do not require scavenging ठीक है इन toilet को क्या है scavenging की जरुरत नहीं पड़ती है etc और क्या करते हैं from the toilet seas और वो तुरंत ही convert हो जाते हैं drain into the bio gas plants और यह क्या होते हैं तुरंद bio gas plant में चले जाते हैं जिससे bio gas plant चुक होता है bio gas plant क्यों यूज होता है यह तो आपको पता है source of energy है और तो डारेक्ट उसमें चले जाते हैं तो ऐसे new technology के थूँ बहुत सारे human-based disposal का बहुत सारा वो आ रहा है new new technology आ रही है आप कह सकते हो जिससे डारेक्ट जो है एक्सेटर होता है वेस्ट रोता है वो चला जाता है bio gas में अब sanitation and public places कैसे होता है in our country fairs are organized periodically a large number of people participate in them अब बहुत हजारों जारों लोग आते हैं एक मेले में जाते हैं तो फिर क्या होता है in the same way railway stations bus reports airports पे आप से ले जाओ hospitals are very busy places ऐसे जगह पे लोग पतलब हजारों लोग आते जाते रहते हैं तो महां पर क्या होता है thousands of people visit them daily तो महां पर कैसे जो है sanitation को कैसे maintain किया जाता है public place पर कैसे maintain किया जाता है तो large amount of waste is generated तो वहां पर जाहिर सी बात है कि बहुत जादा होंगे here it must be disposed of properly other voice epidemics अब क्या होगा अगर इसको properly नहीं manage किया जाएगा तो क्या होगा कि यह कि हमारी के रूप में निकल कर आएगा मतलब सारे diseases हो जाएगे मतलब epidemics हो जाएगा महामारी की तरह लोगों को इतना सारे disease हो जाएगे कि control बल ही नहीं हो गांट्रोल ही किया जाएगा तो गॉपने क्या करती है गौर्मेंट भी बहुत सारे आईडिया ऐसे से जगह पर अपना दिखाती है दो गौर्मेंट पर बहुत सारे सानिटेशन के लिए बहुत सारे स्टैंडर्ड पर अपनी कदम तो उठाती है लेकिन क्या होते हैं ना कि वो फोलो नहीं हो पाते हैं इंप्लिमेंटेशन मतलब बहुत अच्छे से नहीं हो पाता है हाववर ऑल अफस कांट्रिबूट इन मेंटेनिंग सानिटेशन अट पाबलिक प्लेसे अब अपने यहां की पॉपलिशन भी इतनी जादा है इस वजह से हमें थोड़ी से और जादा बढ़ानी पड़ेगी हम अपने चाहें करते हैं पॉपलिक और लिख धिखांची अपने घर पिलेगा है मेंक फोटे में डाले घर पे ऐसे छोटे में जूज आख योगवर्मेंट कर सकते हैं तो conclusion में क्या निकला we all have a role to play in keeping our environment clean and healthy तो हम सबका अपना एक duty होता है ना अभी आप देको fundamental rights पड़ते हैं तो fundamental duties के साथ आप ये भी उसमें add करो कि अपने environment को जो है clean and healthy रखेंगे तो आपको क्या contribute करना है you must realize your responsibilities in maintaining the water source आपको water sources in a healthy state तेक है आपको अपनी responsibility को realize करना है और जितना भी आप contribute कर सको environment को clean रखने में आप करो adopting good sanitation practices should be our way of life हमें अपनी जो भी sanitation practices है उसे जो है एक सही तरीके से right direction में और अपना effort लगाते हुए थोड़ा ही थोड़ा contribution करेंगे तो एक अच्छा सब्सक्राइब हमारा environment clean रहेगा और क्या as initiatives will make a great difference as an agent of change your individual initiatives will make a great difference अब आप यह मत देखो कि आपके आज पास लोग क्या करने हैं आप कोई भी शुरात अपने आप से करके देखो ना तो आपको देखके चार लोग और motivate होंगे वह भी उस चीज को आपको देखकर के आपके घर में चोटे बाइब भाई बड़े भाई कोई भी वह भी इस्टीज को सीखेगा तो इन्फ्लेंस करो दूसरों को अपनी आइडिया से दूसरों को जो है आप सिखाओ के ऐसे हैं यासे हैं आप करोगे न तो दूसरा को यह आप सीख लेगा और अप्टमिस्टिक बनो पनी लाइफ में a lot can be done if people work together बहुत कुछ कियाता सकता है हमारे की population जो है यह ताकत भी है कमजोरी ही नहीं है ताकत भी है अगर हम सब मिल करके कुछ काम करें तो बहुत कुछ कर सकते हैं there is a great power in collective action collectively कोई भी काम होता है तो बहुत ही great power निकल कर आता है मादमा गादी जी ने कहा था no one need to wait for anyone else to adopt a human and enlightened force of action किसी कभी आपको वेट वेट नहीं कर रहा है आपको अच्छे काम आज ही से अभी से शुरू करना है और आप दूसरों को भी influence करो दूसरों को भी आप सिखाओ चीजों को और चेंज करो डे बाइडे और आप लोग उन्हें बहुत को सीखा होगा keyword में अरिएशन और बैक्टीरिया और बैक्टीरिया आप लोग मतलब इसके लिए एक separate वीडियो ला दूँगे वैसे तो सब कोछ अगर आप चैप्टर को ड वीडियो आजाएगा तो थाइंक यू फो वचिंग थाइस